जब आपके पास आत्मविश्वास होता है तो आप कुछ भी कर सकते हैं। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसी कंपनी के बारे में जिसने लोगों के एंटरटेनमेंट का तरीका ही बदल दिया। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं Netflix के बारे में। नाम तो सुना ही होगा। American digital media provider Netflix एक एप्लीकेशन है जिस पर हम लोग मूवीज, वेब सीरीज और बहुत कुछ देख सकते हैं। और Netflix दुनिया की सबसे सक्सेसफुल कंपनीज में से एक है। Netflix की शुरुआत Reed Hastings और marcrandolph ने 29 अगस्त 1997 में की थी। Netflix शुरुआत में डीवीडीज को ऑनलाइन रेंट पे देती थी। दोस्तों, अब मैं आपको एक Reed Hastings की story बताऊंगी जिससे उन्हें इस कंपनी को खोलने का आइडिया मिला। दोस्तों, एक बार Reed Hastings एक दुकान से अपोलो 13 की वीडियो कैसेट किराए पर लेके आए, पर किसी कारण से वो कैसेट को टाइम पर नहीं लौटा पाए और छह हफ्तों बाद उन्होंने जब उस कैसेट को वापस किया तब उन्हें फोर्टी डॉलर्स की लेट फी पे करनी पड़ी, जिससे वो बहुत उदास हुए। फिर marcrandolph और Reed Hastings ने मिलकर Netflix की शुरुआत की, जहां पर ऑनलाइन डीवीडी और सीडी रेंट पर दिए जाते थे। Netflix की अच्छी सर्विसेज के कारण दो साल में तीन लाख लोगों ने Netflix का सब्सक्रिप्शन ले लिया। 2005 में तो कंपनी एक मिलियन डीवीडीज रोजाना शिप कर रही थी और क्योंकि आते सालों में इंटरनेट की शुरुआत हो रही थी, तब Netflix ने subscription based online video streaming services शुरुआत की। जैसे जैसे आते सालों में टेक्नोलॉजी और इंटरनेट स्पीड बढ़ी, वैसे वैसे Netflix पॉपुलर हो गया। Netflix के इस समय 200 मिलियन से भी ज्यादा यूजर्स हैं। दोस्तों, Netflix दुनिया की सबसे ज्यादा यूजर बेस्ड कंपनीज में से एक है। दोस्तों, ये थी Netflix की Success Story. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज लाइक करना, subscribe करना और शेयर करना मत भूलना। Bye, take care.